नमस्कार, Dharm Gyan के सभी दर्शकों का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नम्रता शर्मा। मेरे साथ है जाने माने एस्ट्रोलॉजर Mayank Sharma ji. सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद नम्रता जी, और Dharm Gyan के सभी दर्शकों को मेरी ओर से बहुत बहुत नमस्कार।
और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Moolank-5 वालों की, जानेंगे मई का महीना उनके लिए कैसा रहेगा, स्वास्थ्य में किस तरीके से बदलाव आने वाला है, आर्थिक स्थिति आपकी कैसी रहेगी, इसके अलावा जो Moolank-5 वाले हैं वो कौन सा प्रोफेशन चुने कि आगे उनको कामयाबी मिले, इन सब पर चर्चा करेंगे मयंक जी के साथ। लेकिन मयंक जी, सबसे पहले बताइए स्वभाव कैसा होता है Moolank-5 वालों का?
देखिए, Moolank-5 जिनका स्वामी बुध होता है, बुध के स्वभाव के कारण ये लोग बहुत ही कहना चाहिए कि हमेशा खुश मिजाज रहना और हास्य विनोद से भरपूर रहते हैं। सबसे बड़ी खासियत ये है, बहुत अच्छे मित्र बनाना जानते हैं और बहुत जल्दी इनके मित्र बन भी जाते हैं, क्योंकि बुध ऐसा स्वभाव का ग्रह है जो कि बहुत ही अच्छी इनकी वाणी होती है, बहुत ही अच्छा बोलना पसंद करते हैं। अगर कोई व्यक्ति आपसे प्यार से आके बात करेगा तो आपका भी मन निश्चित रूप से करेगा कि इस व्यक्ति से आगे बात करी जाए, इसका स्वभाव बहुत अच्छा है, वो मिसबिहेव नहीं कर रहा है।
बिल्कुल।
तो ऐसे व्यक्तियों के दोस्त ज़्यादा बनते हैं। तो ये होते हैं Moolank-5 वाले, और ये बहुत ही भाग्यशाली लोग होते हैं, बहुत ही आकर्षक इनका व्यक्तित्व होता है। जब भी Moolank-5 वाला व्यक्ति आपके सामने आएगा तो आपको लगेगा इसके अंदर ज़बरदस्त आकर्षण है और इसकी जो वाकपटुता बहुत अच्छी है, इसकी व्यवहार कुशलता बहुत अच्छी है, स्वभाव बहुत अच्छा है, वाणी में इनकी मधुरता है, तो फिर व्यक्ति अपने आप ही इम्प्रेस हो जाता है। और ये बहुत अच्छी मजाक करते हैं, कभी कोई गलत बात नहीं करते हैं, ना ही किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाते हैं, इनकी खासियत होती है। तो Moolank-5 वाले क्या कहते हैं कि बहुत ही शानदार Moolank है और बहुत ही अच्छे मूलांकों में से एक कहा गया है। जीवन में सभी कुछ हासिल करते हैं और बहुत जल्दी ये लोग हासिल करते हैं। अपने काम को बहुत जल्दी जल्दी करना Moolank-5 की खासियत होती है। खाना खाने बैठेंगे, 4 लोग बैठे हैं तो सबसे पहले अगर कोई जल्दी खाना खा ले तो समझिए बुध का प्रभाव है। जल्दबाजी में काम करते हैं, खाना जल्दी खा के फ्री हो जाते हैं, काम फटाफट से निपटाते हैं। आलस से तो इनको दूर दूर तक भी पसंद नहीं है, या आलस से इनको शत्रुता रहती है। साफ सफाई इनको बहुत ज़्यादा पसंद रहते हैं, गंदगी से ये बिल्कुल भी पास नहीं जाते, फटकते नहीं है, नेगेटिविटी से भी दूर रहते हैं। तो इनको हमेशा सकारात्मक चीज़ें चाहिए, साफ सफाई चाहिए, तो वैसा ही माहौल इनको पसंद आता है।
बिल्कुल। और अब चलिए बात कर लेते हैं कि जो Moolank-5 वाले हैं मई के महीने में उनका स्वास्थ्य कैसा होगा।
देखिए, स्वास्थ्य इस महीने आपका काफ़ी अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी कोई बड़ी परेशानी Moolank-5 वालों को नहीं रहने वाली है, लेकिन इस महीने भागदौड़ थोड़ा बनी रहेगी, जिसके कारण तनाव भी रहेगा। तो योग का सहारा लें तो ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा और व्यर्थ के तनाव से बचें। भविष्य की चिंता कभी कभी ज़्यादा करने लगते हैं, लेकिन इस माह कुछ ज़्यादा ही करेंगे, जिसके कारण थोड़ा स्वास्थ्य पर असर पड़ जाता है। तो इसलिए कल क्या होने वाला है इसको बिल्कुल भी मत सोचिए और अपना प्रेजेंट में अभी अपना ध्यान लगाएं, आज के बारे में सोचें, अन्यथा आपको स्वास्थ्य संबंधी परेशानी बढ़ सकती है।
बिल्कुल, वो कहते हैं ना कि अगर आप स्ट्रेस ले रहे हैं तो उसका असर भी आपकी बॉडी पर पड़ता है।
बिल्कुल,
आगे बढ़ते हैं, अगर हम बात करें स्टूडेंट्स की तो उनके लिए मई का महीना कैसा होगा?
स्टूडेंट्स के लिए महीना बहुत अच्छा रहेगा। देखिए, बुध है तो स्टूडेंट्स तो कहना चाहिए, बुध तो है शिक्षा का कारक है और गणित का कारक भी माना जाता है, धन का कारक भी माना जाता है। तो शिक्षा के क्षेत्र में अच्छी सफलता मिलेगी। पढ़ाई लिखाई में ये लोग अव्वल होते हैं और फटाफट अपना काम करके निपटा देते हैं। जल्दी से ये लोग टारगेट पूरा करके चलते हैं, उससे पहले ही काम फिनिश कर देते हैं। तो शिक्षा के क्षेत्र में तो इनको बड़ी अच्छी ख्याति मिलती है, बड़ी अच्छी सफलता मिलती है। तो इस समय भी आपका समय बेहतर है, मन लगाकर पढ़ाई करेंगे तो कोई अवरोध नहीं आने वाला है। और परीक्षाएं अभी टल गई हैं, हालांकि आने वाले समय में जब परीक्षाएं होंगी तो आपको उसका शुभ परिणाम भी निश्चित रूप से मिलेगा।
मयंक जी, Moolank-5 वाले लोगों को कौन सा प्रोफेशन चुनना चाहिए?
देखिए, इनके लिए मार्केटिंग सबसे बेस्ट रहती है। अगर आप MBA करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। ट्रैवल एजेंट आप बहुत अच्छे बनते हैं और बहुत अच्छे फिल्म कलाकार ये लोग होते हैं, आर्टिस्ट बहुत अच्छे होते हैं बुध के प्रभाव के कारण। Moolank-5 वाले देखा है कि बहुत अच्छे ज्योतिषी भी होते हैं, क्योंकि बुध मजबूत होता है, कहीं ना कहीं शेयर मार्केट से जुड़े रहते हैं, बहुत अच्छे व्यवसायी होते हैं और बहुत अच्छे अगर मैं देखा है कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर भी होते हैं। तो ये कुछ प्रोफेशन इनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त रहते हैं। इन प्रोफेशन में जाएंगे तो जल्दी सफलता मिलेगी। और हाँ, क्रिएटिव फील्ड में बहुत अच्छा नाम कमाते हैं, पत्रकार होते हैं, रिपोर्टर हैं। देखिए, अगर कोई रिपोर्टर जिसका Moolank-5 हो और उसका बुध भी मजबूत हो तो बहुत अच्छी रिपोर्टिंग करता है। आप तो जैसे मीडिया फील्ड में है, एंकर हैं, और आपको भी पता भी है कि जो लोग बहुत अच्छी रिपोर्टिंग करते हैं तो समझ जाइए कि उनका बुध मजबूत होगा या Moolank-5 है। भूलते नहीं है लोग कभी भी, एक बार कोई चीज़ पढ़ ली तो हमेशा याद रखते हैं।
और चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं नौकरी पेशा लोगों की। उनके लिए मई का महीना क्या सौगात लेकर आ रहा है?
देखिए, नौकरी पेशा लोगों के लिए मई का महीना बहुत अच्छा रहेगा। नौकरी व्यवसाय में अच्छी सफलता मिलेगी, प्रमोशन होने की संभावनाएं भी आपकी बनती हुई नजर आ रही हैं। काम कारोबार की स्थिति बहुत अच्छी है। अगर आप बेरोजगार थे तो नौकरी लगने के योग बनेंगे और अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो तरक्की भी निश्चित अब होने वाली है मई के महीने में। साथ ही साथ व्यापार नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो उसके लिए भी समय बहुत अच्छा है और जो आप अभी तक आप काम कर रहे हैं उसमें भी आपको अच्छी सफलता मिलेगी, तो किसी तरह की कोई परेशानी नहीं रहने वाली है।
अब एक सवाल जिसका जवाब जानने के लिए बहुत सारे दर्शक इंतजार कर रहे होंगे वो है लव लाइफ से जुड़ा हुआ, क्योंकि मयंक जी लव लाइफ भी हम सबकी लाइफ में मैटर तो करती ही है कि भाई हमारा निजी जो जीवन है वो कैसा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो अगर हम सिंगल्स की बात करें तो क्या उनको उनका पार्टनर मई के महीने में मिल सकता है, या फिर जो लोग मैरिड हैं उनके लिए मई का महीना क्या कुछ लेकर आ रहा है?
देखिए, मई का महीना प्यार की सौगात लेकर आने वाला है। अगर हम बात करें Moolank-5 वालों के लिए, क्योंकि स्वभाव इनका बहुत अच्छा होता है, लव रिलेशनशिप इनके बहुत अच्छे रहते हैं, तो इस माह भी आपके साथ यही रहेगा। प्रेम संबंधों में सफलता मिलेगी। अगर आप अब तक सिंगल थे तो आपका कहीं रिश्ता, सगाई या मंगनी इत्यादि हो सकती है और आपके विवाह इस समय तय भी हो सकता है या अचानक से विवाह आपका हो सकता है, कुछ ऐसी संभावनाएं बन रही है। मैरिड लाइफ भी आपकी बहुत अच्छी रहेगी, प्रेम संबंधों में भी सफलता मिलेगी, तो किसी तरह की कोई परेशानी आपको नहीं रहने वाली है।
चलिए बात कर लेते हैं आर्थिक स्थिति कैसी रहने वाली है Moolank-5 वालों की।
सबसे इम्पोर्टेंट है आजकल के समय में, क्योंकि अगर पैसा है तो सब कुछ है, आदमी अपने जीवन को बेहतर बना सकता है अगर पैसा आपके पास है।
बिल्कुल,
देखिए, धन की स्थिति Moolank-5 वालों के लिए बहुत अच्छी रहेगी, क्योंकि इनका बुध जो है स्वामी है इनके, और बुध धन का कारक है, तो धन की इनके ऊपर कभी कोई कमी नहीं रहती है। आर्थिक लाभ हमेशा इनके ऊपर बना ही रहता है, चाहे छोटे स्तर पर काम करें या बड़े स्तर पर, पैसा इनको जब जरूरत पड़ती है तब इनके पास आ जाता है। इस महीने भी वही रहेगा, आर्थिक पक्ष इनका मजबूत रहेगा, किसी तरह की कोई समस्या नहीं रहेगी, धन लाभ भी अच्छा खासा होता हुआ इनको नजर आ रहा है।
तो कुल मिलाकर मई का महीना Moolank-5 वालों के लिए काफी कुछ अच्छा लेकर आ रहा है, इस तरह का हम अनुमान लगा सकते हैं। लेकिन फिर भी कुछ एक नेगेटिविटी अगर इन लोगों के सामने आए तो क्या ये लोग उपाय करें कि उससे बच सके?
जी देखिए, इस महीने आपको क्या करना चाहिए, बुधवार के दिन गणेश जी को सिंदूर चढ़ाएं और गणेश जी की वंदना करें, जैसे गणेश जी की आरती कर सकते हैं। ओम गम गणपतये नमः इस मंत्र का जाप करेंगे तो आपको विशेष लाभ मिलेगा और किसी तरह की कोई परेशानी नहीं आएगी। गाय को हरा चारा दें बुधवार के दिन तो भी आपको विशेष लाभ मिलेगा। अगर कभी कोई किन्नर आपको कहीं मिल जाए तो उसको दान दक्षिणा दें, उसको खाना इत्यादि खिलाएं तो विशेष लाभ मिलेगा और कभी भी इनका अपमान नहीं करना चाहिए आपको।
चलिए मयंक जी, बहुत बहुत शुक्रिया ये तमाम जानकारियां दर्शकों तक पहुंचाने के लिए।
जी धन्यवाद।
और अगर आप और भी कुछ जानना चाहते हैं, पर्सनली अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखाना चाहते हैं, तो जो नंबर आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, कॉल करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, मयंक जी से मुलाकात कर सकते हैं। और अगर कॉल इन केस पिक नहीं होता है तो फिर आप व्हाट्सएप पर भी अपनी डिटेल्स भेज सकते हैं।
जी
इन सब के अलावा कमेंट सेक्शन में भी आप कमेंट करके अपना क्वेश्चन छोड़ सकते हैं। अगली वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि उन क्वेश्चंस को ले लें और उस पर मयंक जी चर्चा जरूर करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए मयंक जी, और आपका भी इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
जी।
नमस्कार।